नमस्कार, EXPRESS NEWS देख रहे हैं और बिहार में जो है लगातार राजनीति उथल पुथल अब तेज हो गई है। बिहार में नीतीश जो है, बता दें कि बीजेपी को छोड़कर, नीतीश कुमार बीजेपी को छोड़कर लालटेन की तरफ बढ़ गए हैं और क्या कुछ हो रहा है वहां पर, सियासी हलचल बिहार में जो तेज हो गई है, क्या बिहार में अब खेला होना तय है? उन तमाम चीजों को लेकर के हमारे साथ बात करने के लिए यहाँ पर पहुंचे हैं संतोष जी, जो वरिष्ठ पत्रकार हैं, बताएंगे आपको बिहार की ताजा हालात के बारे में।
देखिए, अभी तक जो हमारे पास खबरें आ रही हैं उसके मुताबिक चार बजे राज्यपाल फागू चौहान से बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने मिलने का समय मांगा है। यह बात अब बिल्कुल शीशे की तरह साफ हो चली है कि गठबंधन टूटना तय है। भारतीय जनता पार्टी की सरकार अब जन, जनता दल यूनाइटेड के साथ नहीं रहने वाली है। रोहिणी आचार्य जो लालू प्रसाद यादव की बेटी भी हैं, उन्होंने ट्वीट करके खलबली मचा दी थी। कुछ देर पहले का उनका ट्वीट आया था कि लाल कि उन्होंने साफ अपने ट्वीट के माध्यम से क्लियर कर दिया था कि अब सरकार बनना लगभग अब सरकार बनना लगभग तय हो चुका है और कुछ ही पलों के कुछ ही घंटों के बाद हो सकता है कि नीतीश कुमार मुख्यमंत्री तो रहेंगे, लेकिन सरकार का चेहरा बिल्कुल ही बदल जाएगा। अब हम चर्चा करने के लिए आमंत्रित करते हैं वरिष्ठ पत्रकार हेमचंद्र जी को।
जी, तो अब हमारे साथ हेमचंद्र जी हैं, वो आपको बताएंगे, लेकिन उससे पहले बता दें कि लालू प्रसाद यादव की बेटी रोहिणी आचार्य का एक बड़ा ट्वीट यहां पर आया। उन्होंने ट्वीट कर लिखा है कि राज तिलक की करो तैयारी, आ रहे हैं लालटेनधारी। इससे उन्होंने साफ कर दिया है कि क्या होने वाला है बिहार में। हेमचंद्र जी, क्या कहिएगा इस पर?
देखिए, अब तो जो लोग काफी दिनों से चुप थे उनको अब फिर से मौका मिल गया है, वो कुछ भी बयान दे सकते हैं। वैसे भी रोहिणी जो है वो ट्वीट करने में बड़ी मास्टर नहीं है, अपने परिवार को लेके, कभी नीतीश चाचा को लेकर के, और भाजपा को तो छोड़िए, नीतीश कुमार को भी उन्होंने समय समय पर खूब सुनाया है इस सरकार को ट्विटर के माध्यम से। लेकिन अब शायद भाषा बदल जाए, रोहिणी का भी बदल जाए, और रोहिणी सबसे ज़्यादा खुश इसलिए होंगी कि जब सरकार चुनाव हुआ था उस वक्त ढाई साल पहले की बात थी, तब वो बड़े उत्साह में थी, लेकिन हाथ नहीं लगा लालटेन को। खैर, अब फिर से मिलके चाचा भतीजा फिर से सरकार बनाने की ओर बढ़ रहे हैं। और इसका इसका, इसका जो आप कह सकते हैं कि दो तीन दिनों से, खास करके जब नड्डा साहब और अमित शाह जो पटना पहुँचे और जो कार्यक्रम किया, और नड्डा के सिर्फ एक बयान ने बहुत कुछ बदल डाला है। आपको नड्डा साहब का वो बयान याद होगा, हम फिर से दोहरा देते हैं कि नड्डा साहब ने अपने पार्टी कार्यक्रम के दौरान पटना में ये कहकर सनसनी फैला दी थी कि अब जो है छोटे दल जो हैं वो एक तरह से समाप्त हो जाएँगे। भारतीय जनता पार्टी जिस तरह से काम कर रही है, आने वाले दिनों में छोटे-छोटे दल समाप्त हो जाएँगे। और इस, इस बयान के बाद नीतीश कुमार जी सजग हो गए। उन्हें लगा कि ये बयान चूंकि भाजपा के बड़े नेता और राष्ट्रीय अध्यक्ष दे रहे हैं तो मामला बहुत कुछ है। वैसे भी महाराष्ट्र के जो महाराष्ट्र में जिस तरीके से सरकार को बदला गया और उसके बाद आ रहा था कि अब झारखंड की बारी है, बिहार की बारी है, और झारखंड में कदम बढ़ भी चुका था, जिसके कारण आप जान ही रहे हैं कि तीन विधायक फिलहाल जो है अंडर कस्टडी में है, बंगाल पुलिस के कस्टडी में है, पैसे के लेन देन के मामले को लेकर। तो झारखंड तो नंबर पे था ही, लेकिन झारखंड से पहले बिहार का भी नंबर आ गया और।
जी, तो ये तमाम खबरें जो जो लेकर के हम आ रहे हैं इस वक्त आप तस्वीरों में भी देख पा रहे होंगे कि किस तरीके से बिहार की वो तमाम तस्वीर है। राबड़ी आवास की बाहर की वो तमाम तस्वीर आपके स्क्रीन पर देखने को मिल रहा होगा। क्या कुछ होता है वो देखना दिलचस्प होगा।
क्या लग रहा है? क्या कहेंगे? क्या कहेंगे सर? क्या कहना चाहेंगे?
मुहर्रम का बधाई। पूरे देश भर में सभी मुसलमान भाइयों को मुहर्रम का हम बधाई
नीतीश जी ने भी दिया है। नीतीश जी नीतीश जी ने भी बधाई दी है। नीतीश जी ने भी बधाई दी है नीतीश जी ने भी।
मुहर्रम की बधाई
नहीं नीतीश जी ने भी दी नीतीश जी ने।
तो तमाम जानकारी बिहार में जो है सियासी पलटवार यहाँ पर शुरू देखने को यहाँ पर मिल रहा है। बिहार में सत्ता का जो नया समीकरण होगा उसके मुताबिक आपको बता दें कि जदयू, राजद, कांग्रेस और लेफ्ट के दल आपस में मिलकर सरकार बनाएंगे। जानकारी के अनुसार आपको बता दें कि नीतीश कुमार 160 विधायकों यानी कि आरजेडी के उनासी, जदयू के 45, कांग्रेस के 19 और लेफ्ट लेफ्ट 16 और निर्दलीय एक का समर्थन पत्र लेकर राजभवन जाएंगे। चार बजे जो है राज्यपाल से वहां पर समय लिया गया है, चार बजे राज्यपाल से वहां पर मिलेंगे। उससे पहले बिहार विधानसभा में नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव को महागठबंधन के सभी दलों के विधायकों ने अपना समर्थन पत्र सौंप दिया है। तो बिहार में आज बहुत बड़ा देखने को मिल सकता है।
आपको बता दें कि नीतीश कुमार बीजेपी का दामन यहाँ पर छोड़ चुके हैं और लालटेन में शामिल हो चुके हैं। लालटेन के साथ मिलकर के अब बिहार में नया सरकार बनाएँगे। अब क्या होगा, कौन कौन से लोग यहाँ पर मंत्री बनते हैं, कौन कौन से लोग यहाँ पर, तमाम चीजें यहाँ पर जानकारी आपको निकल के धीरे धीरे अब सामने आने लगेगी। चार बजे नीतीश कुमार राज्यपाल से मिलेंगे, उसके बाद जो है बिहार में क्या कुछ हो रहा है, उसके बाद अभी तक आपको बता दें कि आधिकारिक बयान किसी का भी नहीं आया है। लगातार जिस तरीके से बातें चल रही है कि बिहार में जो है खेला होगा, लगातार कमेंट आ रहा है, तमाम लोग जो है बता रहे हैं। वहीं साथ ही आपको बता दें कि लालू प्रसाद यादव की बेटी रोहिणी आचार्य ने भी कमेंट ट्वीट किया है कि बिहार आ रहे हैं लालटेन धारी, तो राज तिलक की करो तैयारी, आ रहे हैं लालटेन धारी रोहिणी आचार्य, लालू प्रसाद यादव की बेटी ने कमेंट किया, ट्वीट किया है। उसके इसके ट्वीट से लगातार जो उनके समर्थन है, आरजेडी के तमाम समर्थन के खेमे में खुशी यहाँ पर जाहिर की जा रही है कि क्या होगा, क्या तेजस्वी यादव को कौन से यहाँ पर पद मिलता है, तमाम चीजें देखने लायक होगा। लेकिन बिहार की राजनीति में लगातार जिस तरीके से झारखंड में सबकी नजर टिकी हुई थी, झारखंड में सरकार बदल सकता है महाराष्ट्र के बाद से, लेकिन बिहार में अब इतना जल्दी खेला हो गया, इसका किसी को उम्मीद नहीं था। क्या लगता है हेमचंद्र जी कि क्यों ऐसा कुछ होगा, क्यों नीतीश कुमार को जो है बीजेपी का दामन छोड़ना पड़ा होगा, क्या यहाँ पर खराबी, क्या यहाँ पर कुछ हो गई?
देखिए गोविंद जी, खराबी की जहाँ तक बात आ रही है, हर लोग अपना अपना वजूद बचाना चाहते हैं। राजनीति में जब इतने लंबे समय से सियासत में हैं तो यहाँ है कि कौन कितनी तेजी से सियासत को समझ पाता है। और सियासत के मामले में नीतीश कुमार को किसी से भी कम नहीं, किसी से सबसे आगे समझ सकते हैं कि राजनीति समझ के मामले में नीतीश कुमार किसी को भी मात दे सकते हैं। और ये पुराने चाणक्य हैं, आज नए चाणक्य अलग दिल्ली में बैठे हों, लेकिन ये पुराने चाणक्य हैं। और खास कर जो ये ये समझते हैं कि आने वाले दिनों में जो राजनीति का रुख होगा, तो नीतीश कुमार का और भाजपा को लेकर के कई मुद्दों पर काफी समय से खींचतान चल रही है। जैसे जाति, खास करके वो आ गया, एक तो जाति जनगणना, जाति जनगणना का मुद्दा इस तरीके से पकड़ा, वो हालाँकि उसने उठाया था तेजस्वी यादव ने, तेजस्वी यादव ने अपने चाचा को साथ लिया और याद होगा कि वो प्रधानमंत्री से पूरी टीम, बिहार की टीम, उसमें भाजपा के लोग भी शामिल थे, लेकिन प्रधानमंत्री स्तर पर या भाजपा को यह अंदेशा इतना आसानी से नहीं हो पाया था कि इतनी जल्दी ये जो जाति जनगणना को नीतीश कुमार लेकर के मैदान में आएँगे। जब केंद्र इस ओर गणना को लेकर के तैयार नहीं हो रहे थे या बयान देने में देरी कर रहे थे, तो उस हालात में नीतीश कुमार ने कहा कि हम राज्य स्तर से ही हम इसका जो है सारा करवाएँगे जांच। तो अब सवाल है कि एक दो मुद्दा ऐसा था कि भाजपा और नीतीश कुमार में किसी भी सूरत में छन नहीं सकता है। नीतीश कुमार जानते हैं कि हम कुछ किस वोट बैंक से लेके आए। दूसरा, कि सबसे बड़ी बात आई जो नीतीश कुमार और भाजपा जो बीच में साथ में चुनाव लड़ा और जो स्थिति आई, उस स्थिति में नीतीश कुमार को काफ़ी नुकसान हुआ और नुकसान के लिए हाल के दिनों में खुलकर जदयू ने कहा कि ये सीधा पैटर्न जो है भाजपा के चलते ही भाजपा ही इन्हें डाउन करना चाह रही थी और अब लगता है कि जो चाल चली जा रही है दिल्ली से कई स्टेट को होते हुए उस त, वो वो स्थिति वो तैयारी है एक तरह से नीतीश कुमार को समाप्त करने की, यानी पार्टी को खत्म करने की, कमजोर करने की। चुनाव में पहले ही कमजोर हो हो चुके थे, संख्या बल का अगर आंकड़ा आंकड़े की बात करें तो उसमें बहुत फिसल चुके थे। बची खुची नीतीश कुमार, चूँकि नीतीश कुमार को लेके एक बात जो बराबर विपक्ष उठाता रहा है कि आप आइए हमारे साथ और आप अगले 2024 के चुनाव में प्रधानमंत्री का मटेरियल बनिए, यानी प्रधानमंत्री के उम्मीदवार के रूप में आप सामने आइए, तो इस तरीके इन चीज़ों से लेकर कहीं ना कहीं मोदी और अमित शाह की जो जोड़ी है, उन्हें लगता है कि नीतीश कुमार एक ऐसा साफ छवि के नेता है जिन पर इतनी लंबी राजनीति के बाद भी शासन सत्ता में रहने के बाद भी कोई दाग नहीं लगा है। तो ऐसे में हो ना हो कल विपक्ष अगर 24 में इन्हें उतार दे तो एक परेशानी बन सकती है। तो ऐसी परेशानी से बचने के लिए देखिए मोदी अमित शाह वो हर कांटा निकाल देना चाहते हैं जो उन्हें 24 में आने वाले दिनों में जो उनके सामने कोई खड़ा होने की कोशिश करे, और चुनाव वो उसी तरीके से लड़ भी रहे हैं कि आप देखिए स्टेट दर स्टेट जो गणित चली जा रही है, विपक्ष के नेता ईडी में फंसाए जा रहे हैं या फंस रहे हैं, वो तमाम प्रक्रिया जो चल रही है, ये अब आम लोग भी बोलते हैं कि ये 24 की तैयारी है, यानी जो भी केंद्रीय एजेंसी है वो सारा चुनाव को ध्यान में रखकर। तो अब नीतीश कुमार इन चीजों को समझ गए थे कि मेरी स्थिति भी कहीं उस हालात में नहीं पहुंच जाए, इससे बेहतर है कि फिर से एक बार जो रोज आप कह सकते हैं कि तेजस्वी बराबर कहा करते थे कि ये पलटू चाचा है, पलटू चाचा है, तो एक बार हो सकता है कि अब फिर से पलटने की पूरी तैयारी दो तीन दिनों के अंदर कर ली गई और नीतीश कुमार वाकई पलटकर अब जो है तेजस्वी के साथ यानी अपने भतीजे के साथ होकर महागठबंधन का नेतृत्व करें। हालांकि ये कयास आज दिन भर लगता रहा कि आखिर सीएम बनेगा कौन, तो जो विश्लेषक थे वो ये मान रहे थे, कई विश्लेषक कह रहे थे कि हो सकता है कि तेजस्वी के नाम पे तैयार हो जाए, लेकिन जो जानकार जानते हैं कि आखिर कुर्सी ये छोड़े क्यों, जिस कुर्सी के लिए हालांकि नीतीश कुमार ये, ये भी बराबर लोग उन पर व्यंग्य करते रहे कि कुर्सी कुमार है, तो कुछ लोग कह रहे थे कि हो सकता है कि भतीजे को दे दें, लेकिन नीतीश कुमार कुर्सी इतना जल्दी छोड़ेंगे ये हम लोग मानने को आज अभी भी तैयार नहीं है। हालांकि कुछ घंटों के बाद ये बहुत साफ हो जाएगा, लेकिन फिलहाल लग रहा है कि नीतीश कुमार के नेतृत्व में ही होंगे, सरकार बनेगी और बाकी आरजेडी या और लोग शामिल होंगे। लेकिन अभी एक खबर आ रही थी कि वाम दल के जो है माले ग्रुप जो है वो कह रहे हैं कि सरकार से बाहर रहेंगे और हम बाहर से समर्थन देंगे। तो इसके दो मायने हो सकते हैं कि एक तो जो माले की संख्या है सोलह के करीब, तो अगर मंत्रिमंडल में जगह की बात आएगी तो बहुत कुछ एक आध दो लोगों को मिल सकता है, तो फिर उसमें भी एक तनाव पैदा होगा माले में भी कि किसको बनाया जाए किसको ना बनाया जाए। तो कई दल ऐसा सोचते हैं कि इससे बेहतर है कि बाहर रहो और सरकार का जो काम हो उससे उससे मदद ली जा सके। एक मजबूती वहां भी है। दूसरा है कि अभी राजद की ओर से स्पष्ट नहीं हो पाया है कि जैसे कल ये बात आ रही थी कि हो सकता है कि वो सरकार में शामिल ना हो, लेकिन ऐसी बात नहीं, सरकार में शामिल होंगे। अब अब देखना ये है कि फिर से तेजस्वी डिप्टी सीएम बनते हैं या वो भी सरकार में सीधे तौर पर ना हो के अपने विधायकों को शामिल कराते हैं। तो ये सब हम कह सकते हैं कि कुछ घंटों की बात है, क्योंकि पहले दो बजे का वक्त मांगा गया था गवर्नर से मिलने का, तो दो बजे के बाद के बदले उन्हें चार बजे का बताया जा रहा है कि चार बजे, तो चार बजे जो है महागठबंधन के तमाम वो नेता जो है गवर्नर से मिलेंगे। अब वहाँ भी दो तरह की बातें हैं कि एक सरकार बनाने की बात वो देते हैं, इस्तीफे की बात आती है, या फिर जो कल से घूम रहा था कि पहले अब खुद इस्तीफा ना देकर सरकार में भाजपा के जो मंत्री हैं उनको बर्खास्त किया जाए और उसकी चिट्ठी गवर्नर को भेजी जाए। तो उसमें भी दो तरह था कि अगर क्या मुख्यमंत्री स्वयं वो चिट्ठी लेकर जाएंगे या फिर आ, किसी आ, नेता के द्वारा गवर्नर के यहाँ भेजा जाए। लेकिन चूंकि अब जब समय मिला है तो ज़्यादा उम्मीद ये है कि वो वर्तमान सरकार को आ, जो है छोड़कर नई सरकार के गठन के बारे में वो चिट्ठी भी सौंप सकते हैं और मंत्रिमंडल का भंग करने की भी बात हो सकती है। तो ये तमाम चीज़ें अब गवर्नर पे बहुत डिपेंड है कि ये क्या देते हैं और गवर्नर किस रूप में इसको लेते हैं।
जी, तो बिहार की राजनीति से जुड़ी वो तमाम खबरें हम आप तक पहुंचा रहे हैं किस तरीके से बिहार की राजनीति में उलटफेर यहाँ पर देखने को मिल रहा है। इससे पहले भी आपको बता दें कि आरजेडी और जदयू दोनों साथ मिलकर सरकार बनाई थी। क्या कुछ हुआ था उस समय, ऐसा क्या हुआ था संतोष जी की दोनों को फिर से अलग होना पड़ा था, और फिर इन लोगों के मन में ऐसा क्या हुआ कि फिर हम दोनों मिलकर के सरकार बनाते हैं। जिस बीजेपी को इन्होंने उस समय समर्थन दिया था, अभी उस बीजेपी को ये लोग हट रहे हैं वहां से।
देखिए, नीतीश कुमार का, नीतीश कुमार के बारे में कहा जाता है, जैसे हेमचंद्र जी ने भी बताया कि ये बहुत बड़े राजनीति के चाणक्य हैं। एक ऐसे चाणक्य जिनका, जिन्हें केंद्र के, केंद्र का नेतृत्व करने का मौका नहीं मिला। आप इनके इतिहास को उल्टा के देखिए तो ये केंद्र में मंत्री भी रहे हैं, रेल मंत्री भी रहे हैं और इनका कार्यकाल काफी सफल भी माना जाता है। उसके बाद केंद्र से जब ये बिहार वापस आ गए, 2005 का वो दौर था, केंद्र भारत यहाँ लालू प्रसाद यादव की सरकार, लालू प्रसाद यादव की पत्नी राबड़ी देवी की सरकार थी। लालू प्रसाद यादव उस वक्त शायद निर्वासित हो चुके थे और उसको पर, उसको बिहार में काफी लॉ एंड ऑर्डर का प्रॉब्लम चल रहा था उस वक्त। ये बात किसी से छुपी नहीं थी कि अपहरण उद्योग बन चुका था उस वक्त, विकास जीरो हो चुका था। बिहार की जनता ने नीतीश कुमार को भाजपा के साथ पसंद किया, उन्हें राजगद्दी सौंपी और तब से 2013 तक आठ सालों तक वो कंटिन्यू बिहार का चेहरा बने। लेकिन जब 2013 में राजनाथ सिंह ने नरेंद्र मोदी को पीएम के रूप में एज ए पीएम प्रोजेक्ट किया तो प्रधानमंत्री में, प्रधानमंत्री के रूप में नरेंद्र मोदी का नाम आने के बाद वे राजनीति से अलग हो गए। उन्होंने भाजपा से पुराना रिश्ता तोड़ दिया और फिर 2015 में उन्होंने अपने पुराने संगी और विरोधी लालू प्रसाद यादव के साथ संगति की। फिर सरकार भी 2015 में उन्होंने बनाई, लेकिन फिर वो सरकार मात्र 20 महीने चली। फिर वहाँ से फिर एक बार उन्होंने पलटी मारी। तेजस्वी आरोप आरोप लगाते रहते हैं कि हमारे ये नीतीश चाचा पलटू राम है। जो भी हो, ये पलटू राम मुख्यमंत्री जी फिर भाजपा के साथ आए। और अगर बात अभी रिसेंट की, की करें हम लोग तो फ़िलहाल अभी जो सरकार है, हालाँकि ये कुछ घंटों की सरकार है, ऐसी मानी जा, ऐसा माना जाता है, वहाँ पर अभी अभी हम देखें विधानसभा में दलों की स्थिति तो राष्ट्रीय जनता दल के पास उनासी विधायक हैं, जो कि अभी सबसे बड़ी पार्टी है। कांग्रेस के पास 19 है और अन्य के पास 17। अगर बात हम भारतीय जनता पार्टी की करें तो ये दूसरी सबसे बड़ी पार्टी है विधानसभा की, जिसमें 77 सीट हैं और जनता दल यूनाइटेड के पास 45। 243 सीट है कंप्लीट बिहार विधानसभा में, तो बहुमत के लिए जादुई आंकड़ा है 122। अभी के सिनारियो अभी के सिनारियो में अगर राष्ट्रीय जनता दल के उनासी सीट और जनता दल को 45 मिला दिया जाए तो 124 सीट होता है, जिसमें वो सरकार बन सकती है। अगर बात करें हम लोग नीतीश कुमार जी की, तो नीतीश कुमार अभी कम पार्टी के बावजूद उनको एक बार फिर से मुख्यमंत्री के रूप में प्रोजेक्ट किया जा रहा है। ऐसे में यह कयास लगाना बेमानी नहीं होगा, ये उम्मीद करनी बेमानी नहीं होगी, जैसा कि कुछ राजनीति के पंडित ये बात कर बताना शुरू कर चुके हैं कि यह सरकार भी अस्थायी नहीं होने जा रही है। लेकिन जहाँ तक सरकार बनने की बात है तो अभी चार बजे के बाद यह स्थिति बिल्कुल ही साफ हो जाएगी कि नीतीश कुमार मुख्यमंत्री का चेहरा होंगे। हालाँकि ये बात राजनीतिक हलकों राजनीतिक हलकों में यह बात क्लियर हो चुकी है कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ही होंगे और तेजस्वी यादव को बड़े सीट होने बड़े बहुमत विधानसभा में बहुमत होने के बावजूद भी उनको उप मुख्य सॉरी माफ कीजिएगा, उनको उप मुख्यमंत्री का ही दर्जा दिया जा रहा है। ऐसे में ये सरकार का भविष्य क्या होगा ये तो आने वाले वक्त में पता चलेगा, लेकिन इतना तय है, बिल्कुल ही क्लियर हो चुकी है, शीशे की तरह यह बात साफ हो चुकी है कि भारतीय जनता पार्टी का सपना, अपने मुख्यमंत्री के होने का सपना शायद नीतीश कुमार के रहते बिहार में पूरा नहीं हो पाए।
जी, तो जिन जैसा कि उन्होंने बताया कि अभी भी जो है फिर से भी बिहार की राजनीति में कुछ हो सकता है, क्योंकि जिस तरीके से नीतीश कुमार हमेशा जो है अपना पाला इधर से उधर बदल रहे हैं, तो कुछ भी हो सकता है बिहार में। लेकिन अभी फिलहाल जो बिहार की राजनीति गरमाई हुई है उसमें यह है कि नीतीश कुमार भारतीय जनता पार्टी बीजेपी का दामन छोड़ करके आरजेडी के तरफ वहां पर वो पहुंच गए, उनको अब आरजेडी के समर्थन दे दिया है और भारतीय जनता पार्टी को उन्होंने जो है अपने जदयू से उनको तोड़ दिया है। अब क्या होगा आगे ये तो देखना दिलचस्प होगा। हमारे साथ हेमचंद्र जी हैं, बिहार की राजनीति को बड़ा ही बारीकी से समझ रहे हैं, देख रहे हैं। क्या कहिएगा जिस तरीके से ये सब हो रहा है, चार बजे के बाद का क्या सिचुएशन होगा और भारतीय जनता पार्टी के जितने लोग मंत्री थे, जो विधायक थे, उन लोगों का क्या होगा, वो लोग क्या सोच रहे हैं?
देखिए, जहां तक भारतीय जनता पार्टी के मंत्रिमंडल की बात है तो कल उनकी बैठक भी उनके डिप्टी सीएम के यहाँ हुआ था पटना में, और कल साहब को ये लग रहा था कि सरकार जो है बदलने और नई सरकार बनने को कैसे रोकना है, इसके लिए भी रणनीति बनाई जा रही थी। लेकिन तमाम कोशिशों के बाद जब उन्हें लगा भारतीय जनता पार्टी नेतृत्व को कि ये गेम प्लान सूट नहीं करेगा, तो आपको बता दें वो गेम प्लान क्या था कि पहले तो था कि स्थानीय स्तर पे नीतीश कुमार जी से बात करी जाए और मंगल पांडे और भाजपा के अन्य जो मंत्री हैं, एक दो मंत्री नीतीश कुमार से कल मिले भी थे, लेकिन उन्होंने बयान में कहा कि नहीं, चूंकि वो सरकार से जुड़ी काम था।
कुछ दिन पहले कुछ दिन पहले की बात करें तो मोदी जी भी वहां पटना गए थे, उन तमाम जगहों पर एक मंच पर नीतीश कुमार और तेजस्वी यादव भी देखने को वहां पर मिल रहे थे, जेपी नड्डा यहाँ पर काफी दिन यहाँ पर रहे। लेकिन इन तमाम चीजों के बाद भारतीय जनता पार्टी ही वहां से अलग हो रही है और नीतीश कुमार से जो हम मिलकर के बातचीत हो रहा था, अब नीतीश कुमार खुद भारतीय जनता पार्टी को छोड़ करके अपना वहां से समर्थन वापस लेकर के आरजेडी में जाके दे रहे हैं।
देखिए गोविंद, ऐसा है कि देखिए ये ये जो आपने कहा कि वो मंच की बात, मैं दो चीजें कह सकता हूं कि पहले जब नड्डा साहब आए हुए थे और भाजपा का वो कार्यक्रम था तो भाजपा ने कहा था कि हम अपनी पार्टी को मजबूत करनी है जमीनी स्तर पे। उस वक्त नीतीश कुमार कोविड में थे और नीतीश कुमार कोविड में थे। अब देखिए एक नई नई पहल आपको, आपका ध्यान आकृष्ट करा देता हूं, बहुत कम लोग इसको देख पाए होंगे या सुनने का मौका मिला होगा। अभी दो दिन पहले यानी परसों विधानसभा के अध्यक्ष कोविड हो गए थे गोविंद जी, वो कोविड मतलब कोविड में हो गए थे, पॉजिटिव हो गए थे। और जैसे ही हुआ कि नीतीश कुमार सरकार गिराने जा रहे हैं या सरकार बदलने जा रहे हैं, वो एक दिन में 24 घंटे में फिर उनका जो है कोविड से वो नेगेटिव हो गए। तो ये बड़ी चर्चा रही कि आखिर विधानसभा अध्यक्ष जो है एक ही दिन में इस तरीके का रिपोर्ट नहीं आया है कि 24 घंटे में ही अंतराल में कोई पॉजिटिव हो जाए और फिर नेगेटिव हो जाए। क्योंकि उन्हें लगा कि अगर विधानसभा अध्यक्ष का बहुत बड़ा पावर हो जाता है, अगर सदन में कोई मामला आता है और उस वक्त अगर विधानसभा अध्यक्ष एब्सेंट रहेंगे तो जो उप उपाध्यक्ष होंगे वो पावरफुल हो जाएंगे और उपाध्यक्ष जो है वो जदयू से है, तो यानी सदन के अंदर कोई मामला आया तो खेल बिगड़ सकता है। लेकिन उसके बाद की बात आई कि अच्छा एक उपाय और है, एक मामला था वो राजद के 18 विधायकों का जो है सदस्यता समाप्त करने की बात, वो देर रात तक चलती रही। इस पे कवायद तो भारतीय जनता पार्टी की ओर से होता रहा कि अगर उन 18 विधायकों का सदस्यता रद्द किया जाए तो हो सकता है कि कहीं पे एक परेशानी हो। लेकिन जब राजनीति में जो उनके बड़े लीडर हैं दिल्ली स्तर पे, उन्होंने देखा कि सारा जो मैथ है उनका यहाँ पे 18 को 18 विधायकों की सदस्यता समाप्त होने के बावजूद भी सरकार बनाने के लिए नीतीश कुमार सक्षम है, तो इस प्रोजेक्ट का जो है इसको ड्रॉप कर दिया गया। वो 18 विधायकों की सदस्यता वाली बात देर रात समाप्त हो गई। और फिलहाल जो जो भाजपा का मूड है वो इस रूप में है कि वो देख रहा है कि जब सरकार बन रही है तो बहुत इस वक्त वो विरोध करने के स्थिति में नहीं है, चूंकि सीधी तौर पर है कि आंकड़ों का जो खेल है भाजपा के साथ नहीं है, वो उससे काफी दूर है। और नीतीश कुमार अगर राजद या महागठबंधन की ओर जाते हैं, इस स्थिति में उन्हें रोकना बड़ी मुश्किल है। लेकिन अब फिलहाल जो है तो सरकार बनने के मूड में है और नीतीश कुमार क्या तय करते हैं कुछ देर में या तेजस्वी से क्या बातें हुई, लेकिन लोग अभी हाल फिलहाल देख रहे हैं इस स्थिति को। इससे भी इतर देखिए कि ये एक दिनों का कार्यक्रम नहीं है। अगर दो चार दिन पहले इस तरह का भाजपा नेता कुछ बयान नहीं देते या छोटे दलों को समाप्त करने की बात नहीं करते देश में या होने की, तो फिर बात बन सकती थी। लेकिन नीतीश कुमार को कहीं यहीं पे ये आया कि हो ना हो कि इन्हें जो है किसी न किसी रूप में समाप्त करने की कोशिश की जा रही है। वैसे भी आप देखे होंगे कि एक अन्य मार्ग में कुछ दिन पहले ही नीतीश कुमार ने अपना आवास छोड़ दिया था और राबड़ी देवी के ठीक बगल वाले क्वार्टर में वो आ गए थे। उस वक्त कहा जा रहा था कि वो वहाँ कुछ रंग रोगन होना है सीएम आवास में, वो नई तैयारी चल रही है। लेकिन वास्तविकता ये थी कि इसका प्लानिंग लगता है कि काफी लंबे समय से चल रहा था और अब जाकर वो फलीभूत होने जा रहा है। यानी सावन का अंतिम सोमवारी को इसका रंग पकड़ा और मंगल को ये बात कल से ही आ रही थी सोमवार को ही कि मंगल किसका भारी रहेगा और किसको जो है मंगल किसका कमजोर होगा। तो एक तरह कह सकते हैं कि महागठबंधन का जो मंगल है वो बड़ा मजबूत है और इसका सोमवार को ही फैसला होना था। ये बात तय थी कि अगर सरकार बदलनी है और अगर नई सरकार का गठन होना है, उस स्थिति में सावन अब दो तीन दिनों का मामला है और जो होना है सावन में ही हो जाना है, तो वो सारा कार्यक्रम बड़ी तेजी से चल रहा है। देखिए आगे आगे आज शाम को बहुत स्पष्ट हो पाएगा।
जी, लगातार चर्चा हमारे साथ कर रहे हैं हेमचंद्र जी, हमारे साथ संतोष जी, दोनों चर्चा कर रहे हैं बिहार की राजनीति पर जिस तरीके से उथल पुथल मचा हुआ है। झारखंड में आपको बताते हैं हेमचंद्र जी कि झारखंड में जिस तरीके से राजनीति यहाँ पर चल रही थी, बार बार यहाँ पर हो रहा है कि अब सरकार बदलेगी, अब शायद सरकार गिर जाएगी, और बिहार में ये बहुत कम सुनने को मिला कि सरकार गिरेगी। एक बार जिस जब इफ्तार पार्टी में आपको याद होगा कि नीतीश कुमार गए थे वहां पर, तभी से लगने लगा था, लेकिन बाद में बोला कि, कि वो तो अपना है, पारिवारिक है, इसमें जाते हैं, कई सालों से नहीं गए थे, लेकिन नीतीश कुमार इस बार इफ्तार पार्टी में भी गए थे और तभी से ही आदमी के मन में ऐसा होने लगा था क्या फिर दोनों मिल सकते हैं, क्या दोनों साथ हो सकते हैं। लेकिन अब जाकर के जो देखने को मिला कि नीतीश कुमार सच में भारतीय जनता का से अपना समर्थन वापस लेकर के दे रहे हैं, तो क्या भारतीय जनता पार्टी के लोग जितने नेता हैं ये लोग अब बोलना शुरू कर देंगे नीतीश कुमार को कि पलटू राम?
देखिए, पहले तो भतीजा ही बोला करते थे कि नीतीश कुमार जो है वो पलटू राम है, कुर्सी कुमार है, कई कई उपाधि दिया गया था, लेकिन अब ये बात तेजस्वी नहीं बोलेंगे, अब इसको इसको कोट करेंगे विपक्ष के नेता। लेकिन फिलहाल इस पर बहुत बयान नहीं देंगे, क्योंकि वो जानते हैं कि सियासत में अभी जैसे केंद्र के चुनाव में अभी दो साल का समय है, तो ऐसी स्थिति में मुझे नहीं लगता है कि स्थानीय स्तर पर कुछ नेता अगर बयान दें और देते भी रहे हैं, लेकिन केंद्र स्तर पर बड़े नेता मुझे नहीं लगता कि नीतीश कुमार को लेके कुछ बड़ा बयान देंगे। इसलिए उन्हें पता है कि जिसके साथ बनाने जा रहे हैं पहले भी बना था और उठापटक की बात आएगी तो फिर इस, उस स्थिति में नीतीश कुमार क्या करेंगे। और नीतीश कुमार भी अपने मूड मर्जी के मालिक हैं, अगर उनके मूड के हिसाब से वर्तमान सरकार नहीं चली या जिसके साथ वो जा रहे हैं अगर नहीं बना तो कोई देर नहीं करेंगे नीतीश कुमार <clears throat> फिर पलटी मारने में। तो ऐसी स्थिति में भाजपा लगता है कि फिलहाल वेट एंड वॉच में है। और दूसरा जो एक कयास लगाया जा रहा है कि अगर सरकार बन भी जाती है तो क्या ये टिकाऊ होगा, क्या ईडी फिर से सृजन घोटाले की ओर नहीं जाएगी, या और सीबीआई या जो केंद्रीय एजेंसियां हैं वो क्या करेंगी, क्योंकि उसका भी तो आजकल फिलहाल देश में उपयोगिता बढ़ गई है मामलों को लेकर, वो भी खासकर विपक्ष के नेताओं को, यानी सत्ता केंद्र की सत्ता से जो भी विपरीत जाएंगे उन्हें कब कितना समय मिलेगा सत्ता चलाने के लिए, ये ये आने वाले दिनों में हम लोग इंतजार करेंगे।
जी, तो ये तमाम चीजें हैं और हम एक बार अंत में बात कर लेते हैं संतोष जी से कि क्या होगा यहाँ पर, जिस तरीके से देखने को तमाम चीज मिला। अगर बता बात करें सब तमाम चीजों को लेकर पूरे संक्षेप में अगर हम आपसे पूछें कि क्या है बिहार की राजनीति में उथल पुथल जो मचा, कारण क्यों रह गया और अब जो है अब क्या होने वाला है खास बिहार में। बिहार में अब तो आरजेडी के जितने समर्थक है जितने हैं उसमें तो उत्साह का देखा जा रहा है, लेकिन भारतीय जनता पार्टी जिस तरीके से लगातार वहां पर कर रही थी, मेहनत कर रही थी, बड़े बड़े नेता वहां पर कैंप कर रहे थे, लेकिन क्या समस्या हो गई कि अब भारतीय जनता पार्टी को निराश, निराशा हाथ लग रहा है। और नीतीश कुमार ही बार बार क्यों बिहार में कुछ अजीब कर देते हैं, बार बार इस पार्टी से उस पार्टी में इनका समर्थन रहता है, जिसमें और जहां समर्थन करते हैं वहां बड़ा ही मजबूती के साथ करते हैं। नीतीश कुमार ऐसे है कि कई सालों से मुख्यमंत्री है, कई बार के मुख्यमंत्री है, कुर्सी से इनको इतना लगाव, लेकिन अपने क्या लगता है कि कुर्सी को बचाने के लिए ही हमेशा इस पार्टी से उस पार्टी में इनका जाना होता है?
देखिए, आप हेमचंद्र जी बता रहे थे कि नीतीश कुमार को कुर्सी कुमार भी कहा जाता है। आप कह सकते हैं कि अपनी कुर्सी से उन्हें बहुत प्यार है और अगर 20 सालों के इतिहास को आप देखें, बिहार में 20 सालों के इतिहास को आप देखें, गौर से देखें, तो नीतीश कुमार ही चाहे वो किसी का भी दामन थामना हो, वो, वो दामन थामने में वो देरी नहीं करते, लेकिन हर हालत में, हर हाल में कुर्सी, मुख्यमंत्री की कुर्सी उन्हीं के पास रही है। अगर बात हम कर रहे हैं, जैसा कि गोविंद जी ने हमें बताया, हमसे पूछा इस चर्चे में कि आखिर दो तीन दिनों में ऐसा क्या हो गया कि सरकार गिरने की नौबत आ गई, तो देखिए मैं इस बात से, उनकी इस बात से इत्तेफाक नहीं रखता। जो हमारे पास जानकारियां आई हैं या छन छन के आई हैं, ये सरकार गिराने की कवायद आज से दो साल पुरानी है। या सरकार, जहां तक नीतीश कुमार की बात है, देखिए नीतीश कुमार का, नीतीश कुमार का जो स्टैंड है ना, वो भारतीय जनता पार्टी के स्टैंड से बिल्कुल ही डिफरेंट है। वो अटल बिहारी वाजपेयी के समय के नेता रहे हैं। और इस बा, ये बा, इस बात में कोई छिपी नहीं कि अटल बिहारी वाजपेयी का की जो भाजपा थी वो सोबर था, और आज की भाजपा जो है उसकी जो नीतियां हैं वो अपेक्षाकृत ज्यादा आक्रामक रही हैं। आप खुद देख लें कि चाहे जनसंख्या, जातिगत जनसंख्या की जो जाति गणना, जनगणना रही थी, बिहार को विशेष राज्य दर्जा देने की मांग रही थी, या सबसे बड़ा अग्निवीर का मसला रहा था, हर बार नीतीश कुमार केंद्र सरकार के फैसलों के खिलाफ खड़ा होने चाहते थे, लेकिन बीजेपी की साथ की मजबूरी उन्हें रोक देती थी। अंदर से अंदर ही अंदर वो घुटन महसूस करते थे। एक बात क्लियर है, भारतीय जनता पार्टी हालांकि दूसरे नंबर पर, और अगर जदयू गठबंधन की बात करें तो वो जद, भारतीय जदयू से बड़ी पार्टी थी, उसके बावजूद भी पीएम मोदी ने या फिर अमित शाह ने या जो भी भाजपा के थिंक टैंक रहे होंगे, उन लोगों ने कुर्सी नीतीश कुमार को ही सौंपी। लेकिन सारा अंदर की बातें ये बताती हैं कि उन्हें फ्री हैंड काम नहीं करने दिया जा रहा था, इसलिए नीतीश कुमार जैसे नेता को घुटन से महसूस हो रही थी। और अभी जो ताजा प्रकरण जो हुआ आरसीपी सिंह का, वो आरसीपी सिंह जैसे कहा जाता है ना कि वर्ल्ड वार में जो सेकेंड वर्ल्ड वार था उसका तत्कालीन कारण था वारसाई की संधि, तो वो जस्ट आरसीपी सिंह जो आरसीपी सिंह का जो प्रकरण हुआ, वो मेरे ख्याल से नीतीश भारतीय जनता पार्टी और जदयू के गठबंधन के सरकार को गिराने में निर्णायक भूमिका निभा दी। अगर आप बात कर दें कि आरसीपी सिंह के बारे में कहा जाता है, उन्होंने कि जदयू में रहने के बावजूद नीतीश कुमार को दरकिनार करके उन्होंने केंद्रीय मंत्री पद हासिल किया था और खुले तौर पर जदयू में कहा जाने लगा था कि आरसीपी सिंह हैं तो जदयू के, लेकिन अंदर से वे हैं भाजपा का चेहरा। अंततः उन्हें जदयू ने राज्यसभा में नहीं भेजा और फिर आरसीपी सिंह ने इस्तीफा दे दिया। तो ये जो तात्कालिक कारण थे, इसके अंदर ये बात एकदम क्लियर हो चुकी थी कि खटास भारतीय जनता पार्टी और जदयू के बीच में काफी बढ़ गया, काफी गहरी खाई दिखने लगी। उसी का नतीजा है कि आज सरकार बदलने जा रही है। अब देखिए, चार बजे का वक्त है, राज्यपाल फागू चौहान जी ने नीतीश कुमार को बुलाया है। अब नीतीश कुमार क्या करते हैं, कितने पार्टियों का समर्थन पत्र देते हैं, वो तो राज्यपाल से मिलने के बाद ही क्लियर हो पाएगा। फिलहाल हम लोग हम लोगों को एक घंटे का इंतजार करना चाहिए।
तो एक घंटे के इंतजार के बाद पता चल जाएगा कि बिहार में अब क्या कुछ होने वाला है, क्या कुछ होने वाला है वो तो अब लोग समझ गए हैं। जिस तरीके नीतीश कुमार ने भारतीय जनता पार्टी से समर्थन वापस ले लिया है, इससे तो पता चल गया कि बिहार में अब नीतीश और लालू जिस समय एक जोड़ी हुआ करती थी, उस तरह से फिर से हमें तेजस्वी यादव और नीतीश कुमार मिल करके बनाएंगे, यानी चाचा भतीजा फिर से मिलकर के अब सरकार को संभालेंगे। लेकिन अब क्या होगा, तेजस्वी यादव को कौन सा पद मिलता है, तेजस्वी यादव के भाई, बड़े भाई तेज प्रताप यादव इसमें क्या कुछ रोल निभाते हैं, वो तमाम चीजें देखना यहाँ पर दिलचस्प होगा। फिलहाल आपको बता दें कि लालू प्रसाद यादव की बेटी रोहिणी आचार्य ने यह क्लियर कर दिया कि राज तिलक की करो तैयारी और आ रहे हैं लालटेनधारी। तो एक घंटे का समय, एक घंटे के बाद फिर से हम वापस आएंगे और आपको बताएंगे कि क्या कुछ बिहार की राजनीति में खास होने वाला है। तब तक के लिए बने रहे हमारे साथ ऐसे ही तमाम अपडेट्स के लिए और देखते रहें EXPRESS NEWS.